आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो फ्रेंड्स, हमें क्वेश्चन दिया हुआ है, संख्या 101 की पावर 100 माइनस एक निम्न में से किससे भाज्य है? तो देखो 101 की पावर 100 को क्या लिख सकता हूं मैं? 101 की पावर 100 को मैं लिख सकता हूं 100 प्लस एक की पावर 100, ऐसे लिख सकता हूं, माइनस एक। अब यहां से ये बन गया द्विपद प्रमेय का विस्तार। तो इसके लिए हमें सूत्र पता होना चाहिए, चूंकि x प्लस वाई की power n equal to n C zero x की पावर n y की power zero plus n C one x की power n minus one y की power one up to n C n y की पावर एन, ऐसे होता है द्विपद का विस्तार। तो मैं इस विस्तार को ओपन कर लेता हूं। तो यहां पर क्या मिलेगा, देखो सौ सी जीरो, सौ सी जीरो, सौ की पावर सौ, ठीक है, और ऐसे ही करके सौ सी जीरो, सौ सी वन, सौ की पावर नाइन्टी नाइन, और जो लास्ट से पहला वाला टर्म होगा वो क्या होगा, सौ सी नाइन्टी नाइन, सौ, ये टर्म होगा। और फिर जो लास्ट टर्म होगा जो कि सौ सी सौ, और जो सौ सी सौ, और फिर लास्ट में वन बचेगा ओनली, और माइनस के वन, ये हो जाएगा। तो यहां से हम जानते हैं कि देखो सौ सी जीरो इक्वल टू सौ सी सौ, जो कि किसके बराबर होता है, इकाई के बराबर। और यहां से हम एक और बात जानते हैं, सौ सी वन इक्वल टू सौ सी नाइन्टी नाइन, तो ये होता है सौ के बराबर, ठीक है। तो इसी दोनों प्रॉपर्टी को अप्लाई कर देते हैं यहाँ पर। तो देखो ये तो मिल गया सौ की पावर सौ, ये मिल गया सौ इंटू सौ की पावर, सौ की पावर ये क्या बन गया नाइन्टी नाइन, तो ये फिर से हमारा क्या बन जाएगा, सौ की पावर सौ ही बन जाएगा, सौ की पावर सौ। और जो आगे टर्म चलते रहेंगे, और सौ सी नाइन्टी नाइन, तो ये सौ इंटू सौ प्लस सौ सी सौ यानी वन, तो वन माइनस वन जीरो, ये मिल गया। तो यहां से ओवरऑल मैं क्या ले सकता हूं कि सौ का स्क्वायर कॉमन ले सकता हूं, ठीक है, ये सौ का स्क्वायर कॉमन ले सकता हूं। तो यहां पर क्या बचेगा, सौ की पावर अंठानवे प्लस सौ की पावर अंठानवे, ठीक है, और ऐसे ही करके इसमें टर्म्स चलते रहेंगे। अब एटलीस्ट ये तो श्योर है कि यहाँ पर जो सौ की पावर वन आई है, इससे पहले सौ का स्क्वायर आएगा, फिर उसके साथ भी कुछ ना कुछ मल्टीप्लाई हो रहा होगा, तो कुछ कांस्टेंट टर्म होगा। इसका मतलब सौ का स्क्वायर हमने कॉमन लिया है, वो सही बात है। अब सौ के स्क्वायर को क्या लिख सकता हूं मैं, चार जीरो बेसिकली दस हजार लिख सकता हूं। और ये क्या है, कोई मतलब फैक्टर है बेसिकली, यानी गुणांक, ठीक है, कोई गुणांक है।
तो अब मैं बोल सकता हूँ कि ये दस हज़ार का एक गुणांक है तो ये किससे डिविजिबल है? ये सौ से विभाजित है, यस, इसका ये सौ से डिविजिबल है, यानी सौ से हम इसको भाग दे सकते हैं। तो हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है कि ये सौ से डिविजिबल है। अब बात करें ऑप्शन बी की, क्या ये हज़ार से डिविजिबल है? बिल्कुल, ये हज़ार से भी डिविजिबल है, उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। अब बात करें हम ऑप्शन सी की, ऑप्शन सी कह रहा है कि ये द, क्या ये दस हज़ार से डिविजिबल है? बिल्कुल ये भी सही है, दस हज़ार से डिविजिबल है। अब बात करें अगर ऑप्शन डी की, ये है, ये कह रहा है कि ये गलत हो जाएगा, क्योंकि ये कह रहा है कि ये क्या ये एक लाख से डिविजिबल है, एक लाख से डिविजिबल होगा, एक लाख से डिविजिबल, क्या ये एक लाख से डिविजिबल होगा? तो जो कि पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये दस हज़ार से डिविजिबल हो रहा है जिसमें चार जीरो हैं, इसमें पांच जीरो, तो ये एक लाख से डिविजिबल नहीं होगा। इसलिए हमारे कौन कौन से ऑप्शन करेक्ट हो जाते हैं? ए, बी एंड सी, ये तीनों ही ऑप्शन हमारे करेक्ट हैं। डी ऑप्शन हमारा इनकरेक्ट हो जाएगा। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स 8400400400 पर।